हेलो फ्रेंड्स रादे रादे वेलकम बैक नीम वीएटियो मैं बनाने जा रहे हो गैस खरबूजे के बीजे की खथ्री ने के लिए रोही की कड़ाई लेंगे या जो भी कड़ाई हो उसमें डालेंगे एक चंचा देशी घी बीजे को ढख देंगे और कड़ाई को गरम होने देंगे और गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे अगर आप थाली से ढगेंगे या नहीं तो जितने भी बीजे हैं सारे कूत कर बाहार चले जाएंगे और कड़ाई खाली हो जाएगे तो गैस इस तरीके से इसको जब ढग देंगे और ज़्यादा ओयल डालेंगे घी तो उसमें जब बीजे भी जाएंगे और इस पर ढग देंगे तो इस तरीके से आप बीजे को तल सकते हैं तो इस तरीके से गैस बीजे को अच्छे से तल लिया है और गैस को कर देंगे लो फ्लेम पर और आप सभी को गैस जनमाश्टमी की बहुत बहुत शुब कामना है अब नौराते में भी आप खरबूजे की बीजे की कत्री बनाकर इस्टोर करके रख सकते हैं और काना जी के लिए और मातरानी के लिए भूग भी लगा सकते हैं भूग लगाकर आप प्रिशाद में पाहिएगा और प्रिशाद सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा तो लीजे खरबूजे की बीजे फ्राई हो चुके हैं इस तरीके से गर्स अब इस कड़ाई में दोना नहीं है बस इसी कड़ाई में ही खरबूजे के बीजे की कत्री बनानी है तो गैस इस तरीके से आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको लगेगा कि खरबूजे की बीजे की कत्री बहुत ही ज़दा बढ़ियां लगती है खाने में और बहुत ही ज़दा फाइद कत्री बिल्कुल भी जमेंगी नहीं तुल वाल जब खौल आने लगी तब इसमें चीनी एड़ करनी है तो मैंने छोटी कटोरी चीनी जो आप क्वाइंटिटी देख सकते हैं कि 50 ग्राम सम्थिंग चीनी है और इसमें डाल देंगे 500 ग्राम बीजे में 50 ग्राम कट चीनी अब इसमें खौचे से जब खौल आने लगेगी तब इसकी दो तार की चासनी बनानी है जब कर्ची से इस तरीके से आप करेंगे तो इसमें दो तार की चासनी निकल के आएगी और नॉर्मल लंप्रेचर का पानी है उसमें आप चासनी को डालेंगे तो ये नीचे को जमने लगती है या पानी ठंडा ले लीजिए और जब चासनी डालेंगे तो ये जमने लगेगी अब आप देख सकते हैं कि ये दो तार की चासनी परफेक्ट तयार हो गए तो इस तरीके से अब आप देख सकते हैं मैं दिखा रही हूं पूरी दो तार अपस में निकल रहे है तो इसको गैस बोलते हैं बहुत ही खरा पाग हो जाता है उसमें घंपती है केस को लो फलेम पर कर देढ़ेंगे और जो बीजे मैंने फ्राइ किये थे तो वो इसमें एड़ कर देंगे तो इस तरीके से आप बीजे की कत्री बना सकते हैं quantity बिल्कुल perfect रखनी है आप चाहें तो आदा किलो बीजे की कत्री बनाईए तो उसमें चीनी आपको डाइसो ग्राम एड़ करनी है तो इस तरीके से प्रोसेस से आप बना सकते हैं तो आपको कत्री की बीडियो कैसी लगी आप कौन से जगह से देख रहे हैं कौन से सहर से देख रहे हैं और ठाली में घी ग्रीस कर लेंगे और पहले मैंने बीजे निकालेते तो ठाली चिकनी है तो इसी में जो मैंने जमाया है वो इसमें डाल देंगे चासनी कत्री वाली तो इस तरीके से जब डाल देंगे तो इस तरीके से जब पैलने लगेगी थाली में तो अलड़ी अपने हापी फैल रही है अब जब मैं करडाई से निकाल रही हूं तो आप देख रहे हैं कि जमने लगी है तो चासनी परफेक्ट जमने के लिए बहुत ही बढ़ियां बनकर कथरी तयार हुई है इस तरीके से आप खरबुजे की बीजे की कथरी बनाएंगे तो सचमानी है बहुत ही बढ़िया टेस्टी और जम जाएगी अब इसको एक घंटे के लिए पंखे में रखनेंगे 15 मिन या एक घंटे तो इस तरीके से जब यह ठंडा हो जाएगा क्योंकि चीनी की चासनी जो होती है थोड़ी सी गरम होती है और ठंडा होने में समय लेती है तो डूद यह तो फ्रीफ में रख सकते हैं तो बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाएगा मगर इतना गरम फ्रीज में रखना नहीं है थोड़ा ठंडा हो जाए तब यह रख जरम गई है तो इस तरीके से जर्म जायेगी तो च्छाखू से गाटेएग मुए आप देख सकते हैं कि चाकू से काटिएगा या इस तरीके से तोड़ लीजिएगा चोटे चोटे पीसस में तो इस तरीके से खरबूजे के बीजे की कद्री बनकर फरफेक्टी तयार हो गई अगर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब सेड़ कीजिए हैं मिलते हैं नएस वीडियो में रादे हैं